आज हम आपको दिखा रहे हैं वो गाउं जिसका विकास अब तक नहीं हो पाया है कि सरकार से पूर्ण रूपसे पैसान आने की वजह से विकास में बादा हो रही है साथ ही साथ उन्होंने अपने गाउं के चरूरतों को भी बताया जिसमें आगरवाडी केंद्र स्वास्थ्रकेंदर पंचायद घर बनवाने की सरकार से मांग की है ४पी कलपना सर्मा मैंने जो जो गाउं में कार्रे कराए हैं उसके बारे में बताता हूँ मैंने गाउं में स quem के विचवाई हैं कुछ नायटे लगवाई हैं नल लगवाई हैं आवास भी बनवाई हैं और जैसे के मतलब समसान घाट का शबूतरे बगएरा बनवाई हैं जो मेरे पास मतलब निदी से जो काम होता है वो सारे मेने कराई हैं ती विवस्ता हैं गाओं की लाइट हैं बड़ी कुछ खंबे खराब हैं मैं कुछ ट्रांस्पारम खराब हैं इनके बारे में मतलब भी उपर से सोचना चाह से हैं जो मैंने कि फकार सकता दूर जो हैं उनके लिए कार कि मलब कोई पड़े लेखे बच्चे हैं उनने मतलब सिक्षित हैं को यहां कोई रोजगार नहीं इसकोड़ार में कुछ होना चाहिंए इस स्कूली विवस्ता हैं फोछ फुरी साइब होनी चाहिं है ऑह में बंच आपनचाइस सपीलपुर अजब से प्रदान बनी है बहुत बिकास कराया है पर गाउं से थोड़ा बहुत सयोग मिलना चाहिए उनके लिए इसकूल में टाइम से पढ़ाने वाली नहीं आती ही कोई जणडा जो गड़तंतर दुश्त पर जो जणडा उठाए उसके बारे में और गंड़ी बहुत है इसकूल में सामसानी दीशे वाने कोई काम नहीं हुआ इसमें गाल्ड थी और गड़े भी थे इसमें नेकरा नहीं जा रहा था फिरधान जी ने टीट बेश्वाई बढ़िया वाली और रोडी गट्टा सब तरीकरे डर्वाए कराया जाए हमारे हैं पर और यहां बहुत पूरी वगारा रहती थी कंडे पट्टे वगारा थापते थे लोगबार मैंने यह जगह सही कराकस का अच्छा हुआ उत्रे का निर्मान कराया है और मैं यह चाहता हूं का मेरे यह समसान घाट बढ़ाया जाए झाल